क्या आप जानते हो राहू ही वो ग्रह जो आपके जीवन में आपार धन बरसा सकता है अगर आपके जीवन में धन की कमी रहती है रास्ते नहीं कहीं से सूज रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपके राहू ग्रह की ये कमजोरी है और राहू ग्रह की कमजोरी को हम दूर करने के लिए धन त्रेवदेशी पे एक ऐसा जबरदस्त उपाय करेंगे जो कि आपके जीवन में धन के रास्ते खोलेगा और राहू की परेशायों को भी दूर कर देगा क्योंकि राहू की जो देवी हैं मा सरस्वती हैं और सरस्वती की करपा से ही आप यानि की बुद्धी और विवेक के दम से ही आप अपने धन के रास्ते खोलोगे और साथी साथ आपके घर में खुशियां भी आएंगी आपके घर में हर तरह की चीजें होगी और यही घर में इस्तमाल होने वाली एक चीज जो की राहू के काम आने वाली है और आज मैं आपको इसकी एहमियत इंपॉर्टेंस और किस तरह से यह आपके राहू को कंट्रोल करने वाला एक उपाय बनेगा आज हम इसकी चर्चा करेंगे नमस्कार दोस्तो तिवारों का समय चल रहा है और यह तिवारों के समय में हम अपने घर की पुरानी चीजों को बाहर कर रहे हैं और नई चीजें जो हमारे घर की शुबता को बढ़ाएं हमारे घर में एक अच्छा एट्रेक्शन दे हमारे मन को शांती दे जिससे की घर की शोभा भी बढ़े और आपके मन को भी शांती मिलती रहे क्योंकि देखिए खर्चा तभी हो पाता है जब जेब में पैसा हो और जेब में अगर पैसा ही ना हो तो तो तेवहार भी खाली चले जाते हैं पर आपका तेवहार खाली ना जाए आपके जीवन में धन के मार्ग खुलते रहें उन मार्ग को खोलने के लिए सबसे पहले हम में राहू को देखना होता है राहू को हम ज्यादा तर परेशानी से जोड़ के देखते हैं कि जिसके राहू डिस्टरब होते हैं उसके जीवन में परेशानी आती है राहू की दशा आगे दिमाग कहीं न कहीं confusion रहेगा आपको डर रहेगा आपका दिमाग कहीं न कहीं बंद रहेगा अब यह सारा कुछ Department ॥क्या। आपके दिमाग पर आपके सोच पर असर क्यों डालता है स्था इक आदमी परशान है दिमाग से परशान है तो वह कुछ नहीं कर पाएगा आपके दिमाग में एक बार में एक ही विचार घूमेगा या तो वो sad यानि कि किसी तरह से negative विचार घूमेगा या तो वो positive विचार घूमेगा या तो वो productive विचार घूमेगा अब productive विचार किसके दिमाग में आता है यानि कि ऐसा विचार जिससे वो फाइदा कर सके और फाइदा करने वाले जो लेते हैं एक इंसान को कामियाब बनाने वाले और डूसी तरफ वह दिमाग है इंसान का जो कि घर में पड़ा हुआ इंसान डर रहा है इसान कुछ करी नहीं पा रहा है यानि कि उसको एक तरह से अरेस्ट कर देता इसी तरह से आपकी सोच आपकी बुद्धी कहीं ना कहीं आपका विवेक यह सब मासरस्वती से connected हैं कहते हैं कि मासरस्वती ज्यान और बुद्धी की देवी हैं और विद्या की देवी हैं विद्या यानि कि आपने कोई काम सीखा तभी उस काम से आप जीवन में कुछ अर्जित कर पाए यह आपने बिजनेस के कुछ काम सीखे तभी आपने उससे कुछ अर्जित किया इसी तरह से जब तक राहू विक्ति का शुबना हो तो दिमाग में उठने वाले विचार भी शुबना होंगे द अपने घर में धन के रास्ते आते होई देखेगा अपने जीवन से यह जो किलत है पैसों की उसको दूर करेगा तो यह वह जादूई चीज जो आपके घर में रसोई में होती है जी हां इसको ध्यान से देखिए यह है आपके घर में मिलने वाली साबुत धनिया कोरियंडर अब यह धनिया आपने क्या करना धन्त रेयोदषी के दिन आपने धनिया जरूर खरीदना है इस चीज difference अधनिया अपने इच्छा अनुसार quantity आनुसार खरीदीं दीए और धनिया आपके घर काम आएगा और इस धनियासे आपको कुछ काम भी करने sense अब यह सब कुछ हम धनिया से क्यों कर रहे हैं क्यों क्योंकि धनिया राहू की कारक वस्तु है और राहू की कारक वस्तु को हमने यह शपत दिलानी है कि राहू महराज आप शुब चलो यानि कि महासरस्वती की करपास है अब यह जो हम धंत्रयोदशी इस दिन हम पूजा करते हैं महा पूजा अर्चना करते हैं तो यही एक दिन है जो आपके जीवन से किलतों को एक स्कैर्सिटी एक कम्प्रोमाइजिस को दूर कर सकता है और साती साथ यह राहू का एक उपाय है हम धन को भी बढ़ाएंगे और राहू को भी यहां पर हम शुब करेंगे शुब क्यों करेंगे आप यहां देखें देवी देपताओं की पूजा हो रही है और जो राहू की अधिश्टाता देवी हैं मा सरस्वती उनके सामने ही हम यह कारक चीजों को रखेंगे अब इस दिन आप जाडू लाते हो जाडू भी खरीदी जाती है इस दिन आप अपने घर में मिश्ठान ब खरीते हो बरता नित्यादी खरीते हो सोना चादी यह क्यों खरीदा जा रहा है क्योंकि धन तर्योदेशी का दिन ही वो दिन है एक तरह से अम्रित कुंड यानि कि आसमान से वह एक पॉस्टिव रेज और कृपा बरस्ती है कि जिस गंगा में आप नहाल हो तो जीवन आपक की पूजा करोगे शाम की पूजा के समय अपने उस पूजा स्थान के पास रखेंगे और मालक्षमी मासरस्वती गनेशी कुबेर जी सबसे आप प्रार्तना करेंगे कि आपके जीवन में राहू संबंदी दिक्कत हैं यानि कि जो धन की सेहत की या कुछ भी यह सब परेशा से अब वो लोग जो मानसिक रूप से परेशान है कुछ नियूरोलोजिकल डिस्टर्बेंसी उनको दिमागी टिप्रेशन एंजाइटी कुछ भी अब यह धनिया आपका काम आएगा इस धनिया मैंसे आप 400 ग्राम धनिया करीब 400 ग्राम आप देखो आपको लगबग एक किल वार लेना है उसके सिर से एंटि-अक्लोग साथ बार वहर लेना है उसके बाद आपको अपने घर के आसपको तो यह अब आप यह सोच नहीं होते पर इतना ध्यान रखी यह पंच दिवसी एक समय चल रहा है इस समय में ना तो नोमी ना फी चतुर्ती नामी कुछ भी आप इतने जो दिन होते हैं जो आपके चीज़ें सब कहीं ना कहीं नीट्रलाइज हो चुकी होती है इस समय में आप यह उपाय करेंगे और उस व्यक्ति के लिए करेंगे जो परेशान है अब जो व्यक्ति राहू की दशा से पीडित है धन नहीं आ सारे तरफ से रास्ते बंद है तो वह क्या करेंगा यही धनिया जो आपने पूजा करी थी धन तिरोदशी के दिन कुछ धनिया लाल कपड़े में बांद के अपने घर की तिजोरी आपका ऑफिस का गल्ला है या कुछ भी है उसमें रखिए आप अपने कैश बॉक्स में रखि के चहें थोड़ी चहें जादा आप रख लीजिए बाकी आप लोगों को मैं फिर आपको एक सबसे जरूरी बात बता दूं कि यह जो त्योहार का समय है इस समय में अलुमिनियम की चीजें बिल्कुल भी भूल कर मत लेकर आएं इलेक्ट्रोनिक्स थोड़ा वाइड करिए आगे पीछे कुछ और दिन आएंगे उनमें ले लिजिए पर जिसके राहू संबंदित प्रॉलम है अलुमिनियम के बरतन से परहिस करें इलेक्ट्रोनिक्स इस दिन ना खरीदे खरीदना है तो सोना चांदी पीतल तांबा का सा यह धातू आपके जीवन में शुबता बढ लेकर आएगा और खुशियां आपके जीवन में आ जाएं इसके लिए मैं आपको इस तरह की जानकारी देता हूं और देता रहूंगा बाकी मिलते हैं तब तक के लिए आगए दीजिए नमस्कार इस दिपावली अपने घर में बुलाएं साक्षात मालक्षमी को और प्रते आत्री के समय में इन पोटलीयों को सिद्ध करके आपके अड्रस पर भीजा जाएगा इनके अंदर वो दिवेगा समगरियां होती हैं जिनको सही मंत्रों और सही तरीके से प्रांट प्रतिश्तागर और आपके घर के लाकर में रख दिए जाए तो ये आपके धन में पृद मालक्षमी पोटली को बुक कराने के लिए आपको अपना नाम एड्रस घोतर इत्यादी बताना होगा बुक कराने के लिए मेरा वाटसेप नमबर यह है और यह पोटली लिमिटेड होती हैं हमारे पास समय रहते ही अगर आप इनको मंगा लेंगे तो कहीं न कहीं आपका ही फायदा होगा नहीं तो बाद में यह पोटलीयां नहीं मिलती हैं क्योंकि हर एक चीज़ का समय होता है